हेलो दोस्तों, नमस्कार। S M K C channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा, अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना। अगर आप चाहो तो फ्री स्टॉक मार्केट क्लासेस इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एंड कल के दिन का आखिरी वीडियो आप लोगों ने जरूर देखा होगा, जो कि था एक PORTFOLIO से related. Yes, monopoly plus debt free stocks का PORTFOLIO अगर बनेगा तो कौन से स्टॉक्स चाहिए, तो आप चाहो तो इस वीडियो को भी देख सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, यहाँ पे आप सभी लोगों को पता है अक्टूबर का मंथ यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। एंड आने वाले पाँच दिन बाजार के लिए क्या इंपॉर्टेंट खबरें रहने वाली है, जिसके ऊपर बाजार का सबसे ज़्यादा फोकस रहेगा, उसके ऊपर अभी हम लोग यहाँ पे बात करने वाले। पहले थोड़ा सा फॉर्मेलिटी कर लेते हैं। फॉर्मेलिटी मतलब हॉलीडेज देख लेते हैं, राइट। कोई यहाँ पे सितंबर ख़त्म होने के बाद अक्टूबर में कितनी छुट्टियाँ है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे दो छुट्टियाँ देखने को मिल रही है। एक है पंद्रह अक्टूबर को और दूसरा है उन्नीस अक्टूबर। सो यहाँ पे दो दिन हम कह सकते हैं यहाँ पे छुट्टी रहने वाली है। तो आप देख सकते हैं एक है फ्राइडे एंड सेकंड है यहाँ पे ट्यूसडे के दिन। सो आप लोग ज़रूर इस चीज़ को यहाँ पे याद रखना। अभी कल के दिन की अगर हम लोग बात करें, ये जो हफ्ता स्टार्ट होने वाला है पहला अक्टूबर का, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं पाँच दिन कंटिन्यूसली बाजार यहाँ पे चलने वाला है। सो चलिए ठीक है, ये तो ऑलरेडी पॉइंट मैंने आप लोगों को बता दिया है। अभी हम लोग आ जाते हैं इंपॉर्टेंट खबरों की, और सबसे पहले दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे रहने वाली है monetary policy committee M P C की जो बैठक रहती है, आप सभी लोगों को पता है तीन दिन ये बैठक चलती है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे शेड्यूल देखने ला छः सात और आठ चलेगा। एंड इससे रिलेटेड जो भी आउटकम रहेगा वो यहाँ पे हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। यूजुअली देखा गया तो फेडरल रिजर्व ने जो भी यहाँ पे अप, मतलब रुख अपनाया है उसी टाइप का रुख यहाँ पे आर बी आई कंटिन्यू करेगा। कंटिन्यू करेगा मतलब आप देख सकते हो कि यही एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जो रेट्स है, राइट, एंड जो अकोमोडेटिव स्टैंड जो यहाँ पे आर बी आई ने पहले ही यहाँ पे लिया है वो अनचेंज रहेगा, मतलब कंटिन्यू यहाँ पे रहेगा। यही फिलहाल तो होप है। एंड देखा गया तो यूजुअली ऐसी ही चीज़ें कंटिन्यू यहाँ पे रह सकती है। सो, इसी से रिलेटेड यहाँ पे मीटिंग यहाँ पे रहने वाली। फिर भी हम लोग देखेंगे कि आर बी आई की जो पॉलिसी, मतलब ये जो एम पी सी की जो बैठक है उसमें जो कमेंट्री रहने वाली है किसके चलते, ओवर the growth, ये हम लोगों ने यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ देखनी है, क्योंकि बहुत सारे सवालों के जवाब देने पड़ते हैं, क्योंकि ऑयल के प्राइजेस बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, कोविड की सिचुएशन इंप्रूव होते हुए हम लोग को कुछ हद तक देखने को यहाँ पे मिल रही है, राइट। कुछ जगह हम लोग को शुरुआत होते हुए देखने को मिल रहा है। इन्फ्लेशन के साथ कैसे डील, मतलब इससे रिलेटेड जो मेन चीज़ क्या है कि कमेंट्री, जैसे मैंने कहा कि रेट अकोमोडेटिव स्टैंड बिल्कुल अनचेंज रहने वाला है, वही निन्यानवे परसेंट चांसेस है। बट जो फर्दर कमेंट्री है, क्या यहाँ पे कोई आर बी आई हिंट देगा कि हम लोग रेट अभी तो हाइक नहीं करेंगे बट आने वाले समय में, ऐसा कुछ भी आर बी आई यहाँ पे हिंट दे सकता है। जैसे कि फेडरल रिजर्व ने भी यहाँ पे दिया था कि आने वाले दो हज़ार बाईस तक वो दो बार क्या कर सकते हैं, रेट चेंज कर सकते हैं। अभी करेंगे नहीं करेंगे पता नहीं। बॉन्ड टेपरिंग की अगर बात करें तो वो नवंबर तक यहाँ पे बात कर रहे थे कि करेंगे करके, अभी देख लेंगे नवंबर में शुरुआत इसकी होती है भी या नहीं।
सो दोस्तों सबसे पहला यही इंपॉर्टेंट चीज़ है। एंड आप सभी लोगों को पता है ऑब्वियसली लिक्विडिटी प्रोवाइड होती है, ये जो फैसला आर बी आई के ओर से देखने को मिलता है। कभी रेट चेंज से रिलेटेड फैसला आएगा तो क्या हो जाएगा, लिक्विडिटी थोड़ी सी हम लोगों को शेक होते हुए देखने को वहाँ पे मिल जाएगी। सो इसीलिए ये जो रेट चेंज का जो फैसला रहता है वो बहुत ही ज़्यादा कीमती फैसला होता है, क्योंकि अगर आप लोग देखोगे तो ये ऐसी लिक्विडिटी अगर मेंटेन रहेगी तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, मतलब ये देखिए लोअर इंटरेस्ट रेट की अगर हम लोग बात करें क्या रहेगा, जो इकोनॉमी सपोर्ट जो मिलना चाहिए वो कंटिन्यू रहते हुए देखने को मिल सकता है। सो यहाँ पे इस चीज़ के और यहाँ पे हम लोगों ने क्या करना है, फोकस बनाए रखना है। Then दोस्तों सेकेंड इंपॉर्टेंट अगर हम लोग यहाँ पे कोई खबर रहेगी तो ऑब्वियसली क्रूड ऑयल एंड उसी के साथ साथ ओपेक की जो मीट रहती है उसके ऊपर अभी फोकस यहाँ पे रहने वाला है। आप सब लोगों को पता है जो ऑयल के प्राइजेस है वो लगातार बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं एंड लगभग जो तीन साल के हायर लेवल से उसके आसपास देखने को मिल रहा है, क्योंकि ऑब्वियसली जो डिमांड है अभी ऑयल का हम लोग को इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रहा है। रीज़न बहुत ही सिंपल है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ री मतलब रीओपन हो रहे हैं, अनलॉक हो रहे हैं, हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। बहुत सारे कंट्रीज़ में हम लोग को कोविड के केसेस अभी उतने तेज़ी से बढ़ते हुए देखने को नहीं मिल रहे। कोविड का जो फियर पहले हुआ करता था वो देखने को नहीं मिल रहा है। इसके कारण यहाँ पे क्या हो रहा है, डिमांड लगातार बढ़ रहा है एंड डिमांड अगर बढ़ेगा एंड आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि ओपेक की अगर हम लोग कंट्रीज़ की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उन्होंने क्या किया था, जो सप्लाई है वो लिमिट लिमिटेड सप्लाई है, तो इसके चलते क्या हो जाता है ऑटोमेटिकली जो क्रूड ऑयल का जो प्राइस है वो हम लोग को आसमान छूते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड इसीलिए आप लोगों ने यहाँ पे देखा होगा फिलहाल अभी हम लोग को अस्सी डॉलर प्रति बैरल तक ये जंप जाते हुए देखने को मिल रहे हैं, which is approximately fifty three percent अगर हम लोग करंट ईयर की भी बात करें तो इतना शार्प जंप हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड दोस्तों आप सभी लोगों को पता है इंडिया जैसी कंट्री के लिए ये हमेशा खराब न्यूज़ होती है, क्योंकि हम लोग क्या है नेट ऑयल इंपोर्टर है। हम लोग हमारे रिक्वायरमेंट का अस्सी परसेंट तक या फिर उससे ज़्यादा क्या करते हैं, ऑयल बाहर से मंगवाते हैं। सो डेफिनेटली यहाँ पे आप देख सकते हो जो एक्सपर्ट है उनके हिसाब से बातें हो रही है कि क्रूड ऑयल लगभग नब्बे डॉलर भी अगर क्रॉस कर दे तो फिर भी मतलब हम लोगों को शॉकिंग बात लगनी नहीं चाहिए, ऐसी भी चीज़ें अभी यहाँ पे हो सकती है। सो अभी देखना पड़ेगा कि यहाँ पे क्या होता है। अगर यहाँ पे ओपेक ने कोई अपना स्टैंड बदल लिया है, अगर उन्होंने सप्लाई बढ़ा दिया तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, क्रूड ऑयल का प्राइस हम लोग को कंट्रोल में आते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो डेफिनेटली हम लोगों ने यहाँ पे क्या करना है, क्रूड ऑयल से रिलेटेड जितनी भी खबरें हैं उसके ऊपर ज़बरदस्त फोकस यहाँ पे बना के रखना है। एंड ये दोस्तों ये चीज़ें बार बार ऐसे अप्स एंड डाउन्स में यहाँ पे चलती रहती है। Then दोस्तों एक हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं एक बार ऐसा था कि कोरोना वायरस मतलब नंबर वन न्यूज़ यही हुआ करती थी। दिन के आप लोगों ने देखे होंगे लाख दो लाख मतलब इतने भयंकर केसेस देखने को मिल रहे थे। एंड अभी जाके हम लोग कह सकते हैं सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा कंट्रोल में है, थर्टी थाउजेंड केसेस उससे भी कम हम लोग को कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है इंडिया जैसे इतने बड़े आबादी वाले देश में। एंड उसका रीज़न हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि वैक्सीनेशन का जो स्पीड है वो भी बहुत ही कमाल का हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल चुका है। एंड आप सभी लोगों को पता है एक टाइम के बाद बोलते हैं ना इंसान जीना सीख जाता है उसी चीज़ों के साथ साथ। सो हम लोग कह सकते हैं कि इसी के कारण हम लोग को ये सारी चीज़ें नॉर्मलाइज होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो और भी कुछ डिक्लाइनिंग ट्रेंड हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, मतलब कोविड के ही चार्ट के हिसाब से अगर हम लोग बात करें, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट बहुत ज़्यादा इससे परेशान था। ब्राज़ील में तो दोस्तों हालत मतलब बहुत ही ख़राब थी। वनडे वहाँ पे केसेस हमारे जितने हायर लेवल पे भी अगर नहीं होंगे, बट वहाँ पे डेथ्स बहुत मतलब बहुत ज़्यादा थी। Then Germany में भी, मैक्सिको, मलेशिया, मतलब फ्रांस, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सब जगह पे अभी हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, डिक्लाइनिंग ट्रेंड देखने को यहाँ पे मिल रहा है। क्योंकि इन कंट्रीज़ की अगर हम लोग बात करें, फ्रांस जैसे, जर्मनी जैसे, ये छोटी कंट्रीज़ है, पॉपुलेशन के हिसाब से बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पे वैक्सीनेशन बहुत ही आसान तरीके से हम लोग को होते हुए देखने को मिल चुका है। बट ठीक है, इंडिया में भी वैक्सीनेशन जल्द से जल्द यहाँ पे होना मतलब कंप्लीट भी यहाँ पे हो सकता है, टाइम ज़रूर लगेगा। जितना ज़्यादा ये मतलब वैक्सीनेशन ज़्यादा होगा, हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं कि कोविड का जो खतरा है वो हम लोगों को धीमे धीमे कम होते हुए देखने को मिलने वाला है। Then दोस्तों बात करेंगे इकोनॉमिक डेटा, अर्निंग्स, ये हम लोगों के सामने यहाँ पे आने वाले। देखिए आर बी आई की तो पॉलिसी है ही, बट आप सभी लोगों को पता है जो पी एम आई का डेटा रहता है, राइट, जो सितंबर अभी खत्म हो चुका है, वो कब रिलीज़ होने वाला है, ट्यूसडे के दिन। सो ये भी हम लोगों को देखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और लास्ट हफ्ते मैंने आप लोगों को बताया था कौन सा जी एस टी का डेटा दोस्तों सामने आ चुका है, एंड जी एस टी आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों वन लाख करोड़ को भी पार कर चुका है। ये प्रतीत करता है कि कहीं ना कहीं बिजनेसेस यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से चल रहे हैं। सो इस तरीके के डेटा हम लोगों को यहाँ पे बताते हैं। उसी के साथ साथ इनकम टैक्स की भी अगर हम लोग बात करें तो वो भी डेटा हम लोग को कोई ख़राब देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहे हैं। Then आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे बैंक्स फाइनेंस से रिलेटेड भी डेटा सामने आ जाएगा। डिपॉजिट एंड बैंक लोन की जो ग्रोथ रहेगी, राइट, वो भी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स की बात करें तो वो भी डेटा हम लोग को यहाँ पे फ्राइडे के दिन हमेशा की तरह आखिरी जो डे रहता है उसके ऊपर रिलीज होते हुए यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है दोस्तों जिसके ऊपर आप लोगों का फोकस बने रहना चाहिए। Then दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ऑब्वियसली अभी यहाँ पे यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं सेकेंड क्वार्टर मतलब जो रहता है अप्रैल में, जून के बाद जुलाई अगस्त सितंबर खत्म हो चुका है। तो चलिए रिजल्ट के दायरे में अभी हम लोग आ चुके हैं, रिजल्ट आना शुरू यहाँ पे हो जाएंगे। सो ज़रूर ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कैसे आप लोगों ने एक्सेल शीट मेंटेन करनी है खुद के PORTFOLIO के स्टॉक्स, राइट, जो स्टॉक आपको पसंद है वो वाले, उसी के साथ साथ अलग से डाउटफुल वाले स्टॉक, ऐसे मैंने आप लोगों को बताया था। तो रिजल्ट यहाँ पे रिलीज़ होने वाले हैं जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा रहता है। इतने हायर लेवल पे जिनके रिजल्ट में दम नहीं रहेगा वहाँ पे मतलब प्रॉफिट बुकिंग की भी भारी आशंका यहाँ पे जताई जा सकती है। हाँ, जिनके रिजल्ट अच्छे हैं हमें कोई चिंता करने की जरूरत नहीं, मार्केट गिर गया तो फिर वो वहाँ पे गिरने दो, वो स्टॉक भी गिर जाएगा, but over the period of time उस स्टॉक में ज़बरदस्त रिकवरी भी आएगी। सो रिजल्ट वाला सिलसिला अभी हम लोग कह सकते हैं रिजल्ट का सीजन अभी हम लोग को स्टार्ट होते हुए देखने को मिलने वाला है। Then October month की शुरुआत की बात करें, चलो अच्छी है। फॉरेन इन्वेस्टर्स की बात करें यहाँ पे एफ I S की, तो फर्स्ट अक्टूबर एक सौ इकतीस करोड़ क्या क्यों ना हो, बट यहाँ पे नेट परचेस ही यहाँ पे हम लोग को देखने को फिलहाल मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो डॉलर वापस उसी दायरे में, मतलब पचहत्तर इतना स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस लेवल बन चुका है डॉलर के लिए कि वो तोड़ने के लिए बहुत ही मुश्किल यहाँ पे रह रहा है। जब तक डॉलर में प्रेशर है दोस्तों, हम लोग कह सकते हैं इमर्जिंग मार्केट, इंडियन मार्केट में हम लोग बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पे फ्लो देखने को यहाँ पे मिल सकता है। एंड जिस तरीके के इंटरनेशनल स्टैंड्स देखने को मिल रहे हैं, अमेरिका से जो खबरें आती हुई देखने को मिल रही है, शायद से ये कुछ आने वाले हफ्तों तक भी सिमिलर वे परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखा सकता है। डॉलर इंडेक्स भी आप लोगों ने देखा होगा, उसी टाइप का परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। गोल्ड भी आप देख सकते हो फिफ्टी के ही नीचे हम लोग को देखने को मिल रहा है, बट गोल्ड भी एक ऐसा ही चीज़ है जो मैं ऑलरेडी बता चुका, इक्विटी टाइप, मतलब ये देखिए इसकी भी जो जर्नी है दोस्तों ऊपर ही रहने वाली है। सो बहुत ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस गोल्ड भी यहाँ पे देता है। Then crude oil तो ऑलरेडी हम लोग बात यहाँ पे क्लियरली कर चुके हैं, ये तो अमेरिका का क्रूड ऑयल है। डब्ल्यू टी आई की बात करें, एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं तो ठीक है। अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ब्रेंट की बात करें तो कितना है, सेवेंटी नाइन यहाँ पे, मतलब जैसे हम लोगों ने कहा था कि अस्सी के स्तर को छूते हुए देखने को मिलता है, नाइन्टी तक भी क्या हो सकता है, क्रूड ऑयल यहाँ पे जंप कर सकता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें फाइनल जो चीज़ रहती है ऑप्शन चेन की बात करें तो हम लोग यहाँ पे बिल्कुल बीच में यहाँ पे फिलहाल यहाँ पे खड़े हैं। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें फिलहाल का जो स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस की बात करें सत्रह पाँच सौ है। एंड थोड़ा सा अगर आपको और भी लंबा चाहिए, मतलब बहुत ही बढ़िया वाला, तो सत्रह चार सौ का लेवल आप लोग चाहो तो इसको भी पकड़ सकते हो। नेक्स्ट अगर मैं रेसिस्टेंस की बात करूँ, हर लेवल पे बहुत ही अच्छी खासी स्ट्रॉन्ग पकड़ हम लोग को देखने को मिल रही है, बट एकदम स्ट्रॉन्गेस्ट रेसिस्टेंस लेवल आपको चाहिए तो अठारह हज़ार पे ज़बरदस्त लेवल बिल्ट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो सिर्फ ये आप लोगों को लर्निंग के लिए ये कुछ लेवल्स है जो कि आप लोगों ने इसके ऊपर ध्यान यहाँ पे देना चाहिए। ट्रेडर लोगों के लिए बहुत ही कीमती पॉइंट होता है, ना कि इन्वेस्टर के लिए। सो, आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो सारे आप लोगों के सामने रख दिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर भी यहाँ पे कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।